सो हेलो स्टूडेंट्स, तो आज के दिन मैं बात करने वाला हूं कि कैसे आप Decimal को binary में बदल सकते हो। तो गाइज ये कोई प्रोग्राम नहीं है, ये दरअसल एक तरह का प्रॉब्लम है जो आपको यूनिवर्सिटीज़ और स्कूल लेवल के जो पेपर्स होते हैं, जो टेस्ट्स होते हैं, तो उसमें आपको ये देखने को मिल जाएंगे। तो गाइज चलो फिर इसको Decimal से binary में हम कन्वर्ट करते हैं। तो Decimal और binary में सबसे पहला फ़र्क क्या है कि Decimal में आपको base 10 देखने को मिलेगा। सॉरी <laughs> ये थोड़ा सा गलत हो गया। यहाँ पर आपको base 10 देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको बेस 2 देखने को मिलेगा। और ऐसे ही आपके हेक्साडेसिमल्स और ऑक्टल हैं, वो हम नेक्स्ट सेशन में कवर करेंगे। तो सबसे पहले हमको क्या करना है कि इसको हमें इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो आप कैसे करोगे? आपको सबसे पहले क्या करना है कि जो भी चीज़ Decimal से binary में कन्वर्ट हो रही है उसको आपको डिवाइड कर देना है। ठीक है, मैं बताता हूँ कैसे करना है। उसको आपको एक तरह सिंपल फॉर्म में डिवाइड करते जाना है। जैसे कि ये हो गया, इसके बाद 2 8 16, ओके, एंड 2 8 16 जैसे ही हुआ, यहाँ पर remainder बचा 0। तो ये है remainder, ये आपको नोट करवा देता हूँ और यही आपको लास्ट में नोट करना है। तो ये remainder हो गया, यहाँ पे आपने नोट किया 2 4 8, ओके, 2 4 8 किया तो यहाँ पर फिर से बचा 0 remainder. एंड यहाँ पर आपने फिर से नोट किया, यहाँ पर आया 2 2 4, यहाँ पर 20, यहाँ पर आया 20 और बचा 0 remainder. Remainder मतलब आपको पता होगा, मैं बता देता हूँ। जैसे कि आपने इसको 2 से डिवाइड किया एंड ये आया है इधर 160, तो remainder 0 बचेगा, इसको हम remainder बोलते हैं। तो यही आपको नोट करना है और इसको आपको बहुत ही ध्यान से एकदम मतलब कॉन्सेंट्रेटली आपको सॉल्व करना होगा, ताकि remainder के जो ग्रुप बनते हैं लास्ट में नीचे से ऊपर जाना है और जो भी remainder का ग्रुप बनेगा लास्ट में from bottom to the up, ठीक है, तो उसको आपको नोट करना है, ना कि अप टू डाउन। मतलब आपको नीचे से जाना है और नीचे से स्टार्ट करना है और ऊपर जाना है, तो वो आपका binary नंबर हो जाएगा। अब binary नंबर में वो कन्वर्ट हो जाएगा। तो 2 10 20, 2 5 10 एंड then 2 2 4, यहाँ पर 0 remainder हुआ, यहाँ पर फिर 0 remainder हुआ, यहाँ पर 2 2 4 एंड then 1 remainder हुआ एंड then यहाँ पर हुआ 2 1 जा 2 और यहाँ पर बचा 0 remainder. और यहाँ पर क्या हो जाएगा, आप जब नीचे से ऊपर जाओगे तो आपको क्या मिल रहा है आप देखो, सबसे पहले मिल रहा है 1, फिर 0, फिर 1। इसको मैं थोड़ा सा मिटा देता हूँ, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। यहाँ पर थोड़ा सा मिटा देता हूँ, यहाँ पर होगा 1, यहाँ पर होगा 0। तो आप जैसे नीचे से ऊपर जा रहे हो ना, तो आपको क्या मिल रहा है, सबसे पहले नंबर पर मिल रहा है आपको 1, फिर मिल रहा है 0। तो आप नोट कर लोगे 1 0। उसके बाद आप फिर नोट करोगे 1, तो थर्ड नंबर पर 1 है। उसके बाद 3 4 5 यानी 5 टाइम्स आपको 0 नोट डाउन कर लेना है। ओके, तो यह आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, यानी 160 base 10 is equals to हो जाएगा 101 and then 5 times 0 and then base 2, ये हो जाएगा आंसर। तो गाइज मैं मतलब समझता हूँ कि आप इजीली समझ गए होगे इसको। तो हम एक और एग्जाम्पल करते हैं, इसको हम मिटा देते हैं यहाँ पे। तो मैं एक और एग्जाम्पल लेता हूँ। तो एक और एग्जाम्पल हम लेते हैं, यहाँ पे हो जाएगा 75 10, 75 10 to base 2। अब आप इसको कैसे करोगे, इसको आप डिवाइड कर लोगे 75 एंड then आपको करना है 2 से डिवाइड, 2 3 जा 6 एंड then 7 जा 14, 1 remainder बचेगा इधर। यहाँ पर आपको फिर से 2 1 जा 2 एंड then 1 and 7, 2 8 जा 16, यहाँ पर फिर से एक remainder बचा। यहाँ पर आपको फिर से डिवाइड कर लेना है, 2 9 जा 18, यहाँ पर 0 remainder बचेगा। आपको 2 से ही डिवाइड करना है, बस इस बात को आप ध्यान रखना, आपको 2 से ही डिवाइड करना है, यही रूल है। अगर आप Decimal से binary में कन्वर्ट करते हो किसी नंबर को तो यही एकमात्र रूल है। 2 4 जा 8, remainder 1।
2 2 जा 4 and then remainder 0 and then आपको कन्वर्ट करना है, ठीक है। ये लास्ट हो जाएगा 2 1 जा 2 और यहाँ पर आगे आप कुछ नहीं कर पाओगे, तो ये remainder हो जाएगा अब 0। अब आपको जाना है ऐसे एंड then towards up. तो यहाँ पर क्या आंसर हो जाएगा, 1 0 0 1 0 1 1 बेस 2। तो ये आपका हो जाएगा आंसर, ठीक है। सो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही। I hope आपको समझ आ गया होगा और मैं ऐसे ही ट्यूटोरियल्स लाता रहूँगा, मतलब आपको समझाता रहूँगा। जैसे ही अब नेक्स्ट स्टेप पर हम पहुँचेंगे कि कैसे हेक्साडेसिमल को हम binary में कन्वर्ट करते हैं या हेक्साडेसिमल को हम ऑक्टल में कन्वर्ट करते हैं, तो वो कैसे करेंगे वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ। तब तक मैं आपको एक वर्क देता हूँ, आप कन्वर्ट करके एक बार देखना। इसको कन्वर्ट करना है इसमें, ठीक है। अब इसको करने का क्या रूल है कि यहाँ पर जैसे ही आप 2 लेते आ रहे हो ना ऊपर से नीचे, यहाँ पर आपको 8 लेना है और 8 से ही आपको डिवाइड करते हुए चले जाना है और साइड में जो LCM last में आएगा वो आपको नोट करना है। तो आप इसको एक बार खुद से कोशिश करो, अगर नहीं होता है तो मैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से आऊँगा और मैं आपको समझाऊंगा पूरी तरीके से कि कैसे प्रोसीजर होता है उसका भी। सो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही एंड I hope आप सभी को समझ आ गया होगा एंड मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो पर मिलता हूँ, तब तक के लिए बाय। और हाँ गाइस, अगर आप ऐसे Tutorial वीडियोस चाहते हो तो वो जो नीचे सब्सक्राइब बटन दे रखा है दबा दो उसे, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दो। मैं अब ठीक है मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में आप सभी से। बाय।